गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Poonam Nijawan, Hindi teacher, Mount Litera Zee school Jhansi. बच्चों, आज हम एक नया पाठ पढ़ेंगे, विशेषण। इसकी परिभाषा क्या हुई? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तितली बहुत सुंदर है, चार तितलियां उड़ रही हैं, रंग बिरंगी तितलियां हैं, वह तितली है, मुझे दो किलोग्राम मिठाई दे दो। ठीक है, विशेष्य। जिनकी विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। जैसे विदुषी ने लाल फ्रॉक पहन रखी है। इस वाक्य में लाल शब्द फ्रॉक की विशेषता बता रहा है, इसलिए लाल शब्द विशेषण तथा फ्रॉक विशेष्य है। फ्रॉक विशेष्य भी है और संज्ञा का भी काम कर रहा है। विशेषण के चार भेद होते हैं। कौन-कौन से? पहला गुणवाचक, दूसरा संख्यावाचक, तीसरा परिमाणवाचक, चौथा सार्वनामिक विशेषण। अब हम गुणवाचक देखेंगे। गुणवाचक की परिभाषा क्या है? किसी संज्ञा या सर्वनाम का गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, प्रकार एवं दशा बताने वाले विशेषण शब्द गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं, जिनसे उनके गुणों का पता चले। जैसे सेब लाल रंग का है, प्रखर गोरा लड़का है। यहाँ लाल एवं गोरा क्रमशः सेब और प्रखर के गुण की विशेषता बता रहे हैं। गुणवाचक विशेषण शब्द निम्न रूप में हो सकते हैं। गुण दोष के आधार पर अच्छा, बुरा, सच्चा, झूठा आदि, ये उसके गुण हैं, लेकिन दोष हैं ये। भाव के आधार पर दयालु, क्रोधी, वीर, लालची आदि, ये उसके मन के भाव हैं। तीसरा है रंग के आधार पर सफ़ेद, हरा, लाल आदि, हम रंग से भी पहचानते हैं। आकार के आधार पर लंबा, तिकोना, गोल आदि। और आगे है आपका स्थान के आधार पर ऊंचा, नीचा, शहरी, गंवार आदि, ये हम स्थान से पहचानते हैं। दशा और अवस्था के आधार पर बूढ़ा, जवान, पतला, मोटा आदि, माने उसकी अवस्था कैसी है। संख्यावाचक विशेषण, जो शब्द संख्या, संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मेरे पास पांच गुड़ियां हैं, पांच, यहाँ पांच गुड़ियों की संख्या का बोध कराता है। संख्यावाचक विशेषण के भी दो भेद होते हैं, पहला निश्चितवाचक संख्या विशेषण और दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण।
निश्चित संख्यावाचक विशेषण। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या बताते हैं उन्हें निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। यानी संज्ञा शब्दों से पहले संख्या आती है। मेरे विद्यालय में बीस कंप्यूटर हैं, ठीक है, ये हो गया निश्चित। अनिश्चित संख्यावाचक जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की अनिश्चित संख्या बताते हैं उन्हें अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। कौन से होते हैं वो? थोड़ा, कुछ, काफ़ी, जरा सा, बहुत सारा, माने कुछ भी चीज़ यहाँ पर निश्चित नहीं है। जैसे कनिका ने कर्णिका को कुछ रुपए दिए। परिमाणवाचक विशेषण, परिमाण माने नापतोल। जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की मापतोल का ज्ञान कराते हैं उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। यहाँ पर मापतोल आती है। दस किलोग्राम गेहूँ, पाँच मीटर कपड़ा, थोड़ा सा दूध। परिमाणवाचक विशेषण के दो भेद होते हैं, निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। अब निश्चित परिमाण में क्या होगा कि यहाँ पर भी संख्या होगी लेकिन एक मात्रक दिया होगा। संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित मापतोल का बोध कराने वाले विशेषण निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। एक लीटर दूध निश्चित है, ये बीस मीटर कपड़ा निश्चित है। अनिश्चित परिमाणवाचक, अनिश्चित में संज्ञा या सर्वनाम की अनिश्चित मापतौल का बोध कराने वाले विशेषण अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। थोड़ा, कुछ, काफ़ी, जरा सा, बहुत सारा, ये सब अनिश्चित हैं, कुछ भी यहाँ पर निश्चित नहीं है। जैसे थोड़ी आइसक्रीम, बहुत पानी। संख्यावाचक विशेषण व परिमाणवाचक विशेषण में अंतर क्या होता है? संख्यावाचक विशेषण वहाँ होता है जहाँ संज्ञा या सर्वनाम की गिनती की जा सके, जैसे बच्चे, वस्तुएं, लोग, बर्तन आदि हम गिन सकते हैं। लेकिन परिमाणवाचक विशेषण वहाँ होता है जहाँ गिनना संभव ना हो, बल्कि नाप या तौल जा तौला जा सके। ठीक है, अब नाप तौल में कैसे होगा देखिए, दूरी, तरल वस्तुएं, अनाज, चीनी आदि। उदाहरण के लिए संख्यावाचक, मेरे पास दो टॉफियाँ हैं, इनको हम गिन सकते हैं। परिमाणवाचक, मुझे एक गिलास दूध दे दो, दूध को हम गिन नहीं सकते हैं। कक्षा में कुछ बच्चे हैं, ठीक, अनिश्चित हो गया। मैं चार किलोमीटर चलकर आया, ये निश्चित हो गया। सार्वनामिक विशेषण इसे संकेतवाचक भी कहते हैं। वे सर्वनाम शब्द जो संज्ञा के पहले प्रयुक्त होकर उनकी विशेषता बताते हैं उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे यह पुस्तक मेरी है, यह गिलास सुंदर है, वह पेड़ मोटा है, यह फूल सुगंधित है, मेरी माताजी मंदिर गई हैं और ऐसे बच्चे मुझे पसंद हैं जो सच बोलते हैं। ठीक है, विशेषण निर्माण हम किस प्रकार कर सकते हैं? विशेषणों की रचना मुख्य रूप से चार प्रकार से की जाती है। संज्ञा शब्दों से, सर्वनाम शब्दों से, क्रिया शब्दों से और अव्यय शब्दों से। ठीक है, इन चार से करते हैं। अब देखिए कैसे होती है ये पहचान। भारत भारतीय, ये प्रत्यय लग गया। इतिहास ऐतिहासिक, एक लग गया। भार भारी, ई लग गया। शास्त्र शास्त्रीय, ग्राम ग्रामीण, ठीक है, समाज सामाजिक, एक लग गया। सुख सुखी, ई लग गया। गुण गुणवान, आन लग गया। ईश्वर ईश्वरीय, ई लग गया। राष्ट्र राष्ट्रीय, इसमें भी ई प्रत्यय लगा। सप्ताह साप्ताहिक, एक प्रत्यय। शब्द शाब्दिक, अपमान अपमानित, दुख दुखी और रूप रूपवान, आन लग गया। सर्वनाम से किस प्रकार बना सकते हैं हम विशेषण शब्दों को? देखिए, जो जैसा, वह वैसा, यह ऐसा, मैं मुझसा, कौन कैसा, आप आपसा, ये सर्वनाम से बना। अब क्रिया शब्दों से कैसे होगा? पढ़ना पढ़ाकू, बनाना बनावटी, पत पतित, खेलना खिलाड़ी, पीना पियक्कड़, बेचना बिकाऊ। अव्यय शब्द जो बदलते नहीं हैं, देखिए उनसे कैसे बनेगा। बाहर बाहरी, नीचे निचला, भीतर भीतरी, सतह सतही, ऊपर ऊपरी, पीछे पिछला, ये अव्यय शब्दों से बने। प्रविशेषण क्या है? विशेषण की विशेषता बताने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें प्रविशेषण कहते हैं। जैसे वह आम बहुत मीठा है, यहाँ मीठा शब्द की विशेषता बहुत शब्द के द्वारा ज्ञात हो रही है, अतः बहुत शब्द प्रविशेषण है। विशेषण शब्दों की अवस्थाएं कितनी होती हैं? तुलना के विचार से विशेषणों की तीन अवस्थाएं होती हैं। पहली है मूलावस्था, दूसरी है मूलावस्था में विशेषता का सामान्य कथन होता है, जैसे वह लड़की सुंदर है, सामान्य है। उत्तरावस्था, जैसे जब वाक्य में हम किसी दो व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों की तुलना करके किसी एक को बढ़ाकर या घटाकर बताते हैं, उसे उत्तरावस्था कहते हैं।
तीसरी है आपकी उत्तमा, वह लड़की उस लड़की से अधिक सुंदर है, माने एक की तुलना दूसरे से कर दी। यहाँ एक लड़की को दूसरी लड़की से अधिक सुंदर बताकर तुलना की गई है। अब है आपकी उत्तमावस्था। जब वाक्य में हम कई वस्तुओं, व्यक्तियों या स्थानों की तुलना करके किसी एक की विशेषता को बढ़ाकर या घटाकर बताते हैं, तब उसे उत्तमावस्था कहते हैं, जिसे इंग्लिश में आप लोग डिग्री बोलते हो। जैसे वह लड़की उन सभी लड़कियों से अधिक सुंदर है। अब देखिए मूलावस्था उत्तरावस्था में क्या होगा, तर और तम लगा देते हैं, ठीक है। तो देखिए पहला शब्द इसका हम देखेंगे कि क्या है। पहला शब्द है प्राचीन, प्राचीनतर, प्राचीनतम, ठीक है। दूसरा शब्द है आपका कठोर, कठोरतर, कठोरतम। तीसरा है अधिक, अधिकतर, अधिकतम। श्रेष्ठ, श्रेष्ठतर, श्रेष्ठतम, ठीक है। सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम।